दोस्तों आज की जो वैकेंसी है वो तीन अलग अलग कंपनी की तरफ से निकाली गई है। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको ऑफिस वर्क और फील्ड वर्क दोनों की वैकेंसी की पूरी डिटेल बताएंगे। बस आप इस वीडियो को पूरा देखें और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर प्रतिदिन आपको इसी प्रकार के जॉब से संबंधित वीडियो देखने को मिलेंगे। दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment बॉक्स में आपको हमारे फेसबुक पेज का लिंक मिल जाएगा। दोस्तों आप फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लें, क्योंकि वहां पे आपको जॉब से संबंधित सारे पम्पलेट फ्री में मिल जाएंगे।
दोस्तों पहला जो कंपनी है वह है आपका Esaf Small Finance Bank, दूसरा जो कंपनी है वह है आपका सिंधुजा फाइनेंस और तीसरा जो कंपनी है वह है आपका चैतन्य फाइनेंस। दोस्तों Esaf Small Finance Bank के तरफ से तीन अलग अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों पहला जो पोस्ट है वह है आपका कस्टमर सर्विस एजुकेटिव का, दूसरा जो पोस्ट है वह है आपका कस्टमर सर्विस मैनेजर का और तीसरा जो पोस्ट है वह है आपका रिस्क कैश ऑफिसर का। दोस्तों कस्टमर सर्विस एजुकेटिव पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो टेन प्लस टू रखा गया है और इस पोस्ट के लिए फ्रेशर और एक्सपीरियंस वाले दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इस पोस्ट के लिए जो एज रखा गया है आपका बीस साल से लेकर तीस साल के अंदर आपका एज होना चाहिए। दोस्तों कस्टमर सर्विस मैनेजर पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है आपका ग्रेजुएशन रखा गया है और इस पोस्ट के लिए जो एज रखा गया है आपका पच्चीस साल से लेकर पैंतीस साल के अंदर आपका एज होना चाहिए। दोस्तों इस पोस्ट के लिए आपके पास कम से कम पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। दोस्तों रिस्क कैश ऑफिसर पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है आपका बी कॉम या फिर एम कॉम रखा गया है। पोस्ट के लिए जो एज रखा गया है आपका बीस साल से लेकर तीस साल के अंदर आपका एज होना चाहिए। दोस्तों इस पोस्ट के लिए आपके पास कम से कम एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए रिस्क कैश ऑफिसर पोस्ट पर काम करने का। दोस्तों सिंधुजा फाइनेंस की तरफ से ट्रेनिंग क्रेडिट ऑफिसर पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है और इस पोस्ट के लिए जो एज रखा गया है आपका अठारह साल से लेकर अट्ठाईस साल के अंदर आपका एज होना चाहिए और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है आपका टेन प्लस टू रखा गया है। दोस्तों इस पोस्ट के लिए फ्रेशर लोग अप्लाई कर सकते हैं और इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए आपके पास एक बायोडाटा होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए और एक बाइक होना चाहिए। दोस्तों ये सारे चीज़ आपके पास होने चाहिए, तभी जाकर दोस्तों आप ट्रेनिंग क्रेडिट ऑफिसर पोस्ट के लिए आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। चैतन्य फाइनेंस की तरफ से कस्टमर रिलेशनशिप एजुकेटिव पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है आपका टेन प्लस टू रखा गया है और इस पोस्ट के लिए जो एज रखा गया है आपका अठारह साल से लेकर अट्ठाईस साल के अंदर आपका एज होना चाहिए। दोस्तों इस पोस्ट के लिए फ्रेशर और एक्सपीरियंस वाले दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं Esaf Small Finance Bank के इंटरव्यू डेट और एड्रेस की। दोस्तों Esaf Small Finance Bank के इंटरव्यू डेट और एड्रेस की अगर हम बात करें तो आपका जो इंटरव्यू का पहला एड्रेस है वह है आपका झौरा मध्य प्रदेश का। और दोस्तों इंटरव्यू का जो डेट है वह आपका अठारह अगस्त दो हज़ार बाईस। दोस्तों दूसरा जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह आपका खारगोने मध्य प्रदेश का। और दोस्तों इंटरव्यू का जो डेट है वह आपका बाईस अगस्त दो हज़ार बाईस। दोस्तों तीसरा जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह आपका जोबट मध्य प्रदेश का। और दोस्तों इंटरव्यू का जो डेट है वह आपका चौबीस अगस्त दो हज़ार बाईस। दोस्तों लास्ट जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह आपका रतलाम मध्य प्रदेश का। और दोस्तों इंटरव्यू का जो डेट है वह आपका छब्बीस अगस्त दो हज़ार बाईस। दोस्तों सिंधुजा फाइनेंस के इंटरव्यू डेट और एड्रेस की अगर हम बात करें तो आपका जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह आपका पटना का। दोस्तों दूसरा जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह आपका सासाराम का। तीसरा जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह आपका रोसड़ा का। अगला जो दोस्तों इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका लखीसराय का। दोस्तों नेक्स्ट जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका बरबीघा का। दोस्तों अगला जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका बनमक्खी का। दोस्तों नेक्स्ट जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका मधेपुरा का। अगला दोस्तों इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका गुरारू का। नेक्स्ट जो दोस्तों इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका मंडनपुर का। अगला दोस्तों इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका सुजावली का। दोस्तों नेक्स्ट जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका बेगूसराय का। अगला दोस्तों इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका सिमरी का। नेक्स्ट तो दोस्तों इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका फुलपरास का। और दोस्तों लास्ट जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका सोनवर्षा का। और दोस्तों इंटरव्यू का जो डेट है वह है आपका बीस अगस्त दो हज़ार बाईस। चैतन्य फाइनेंस के इंटरव्यू डेट और एड्रेस की अगर हम बात करें तो आपका जो इंटरव्यू का पहला एड्रेस है वह है आपका सिवान बिहार का। और दोस्तों इंटरव्यू का जो डेट है वह है आपका उन्नीस अगस्त दो हज़ार बाईस सुबह के दस बजे से दोपहर के ग्यारह बजे के बीच आप जाके अपना इंटरव्यू दे सकते हैं।